आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि जो Binomial Nomenclature था हमारा प्लांट्स के लिए, वो इफेक्टिव कब बना, ठीक है, मतलब कौन सी डेट से उसने इफेक्टिव बन चुका था वो, ठीक है। तो Binomial Nomenclature से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ये है क्या, कब इफेक्टिव हुआ वो बताने से पहले। तो ये जो हमारा Binomial Nomenclature है, क्या है ये? ये बेसिकली सिर्फ एक सिस्टम है जिसके अंदर हम साइंटिफिकली नेमिंग करते हैं ऑर्गेनिजम्स की, ठीक है। हम बेसिकली ये एक सिस्टम है जिससे हम नेमिंग करते हैं ऑर्गेनिजम्स की, ठीक है, साइंटिफिकली। और इसको डेवलप किसने किया था? डेवलप इसको किया था कार्ल लीनियस ने, ठीक है। तो अब ये जो हमारे लीनियस हैं, इन्होंने एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट की थी। क्या की थी? इनको जितनी भी स्पीशीज पता थी, जितनी भी नोन स्पीशीज थी प्लांट की उस टाइम पर, उन्होंने उसको एक बुक के अंदर डाल दिया अपनी उस सारी नॉलेज को, जिसका नाम उन्होंने रखा स्पीशीज प्लांटेरम। और इस बुक को उन्होंने पब्लिश करवा दिया कब? फर्स्ट मई 1753 में, ठीक है। इस डेट में उन्होंने इस बुक को पब्लिश कराया, जिसके अंदर उन्होंने उन सभी स्पीशीज को प्लांट की जितनी भी उस टाइम पर जान चुके थे लोग जिनके बारे में, उनको क्लासिफाई कर दिया जेनेरा के अंदर, ठीक है। किसके अंदर क्लासिफाई किया था उनको? जेनेरा के अंदर। और ये सब उन्होंने Binomial Nomenclature की हेल्प से किया था और उसको भी इस बुक में इंक्लूड किया था, तो जिसकी वजह से ये इफेक्टिव प्रूव हुई थी, लोगों ने इसके बारे में जाना और फिर ये इफेक्टिव हुई। तो डेट क्या थी जब स्पीशीज प्लांटेरम पब्लिश हुई होगी, और वो पब्लिश कब हुई थी? फर्स्ट मई 1753, यानी कि हमारा ऑप्शन होगा ऑप्शन सेकंड, फर्स्ट मई 1753।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।